हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राजीव फ्रॉम rajtech। आज हम देखेंगे कोई भी application ओपन करने के बाद आपको वो काम नहीं कर रहा है तो आपको कैसे करना है, क्या करने से वो फिर से काम करेगा विदाउट रिस्टार्ट। ठीक है, रिस्टार्ट करने के बाद आपको हो जाएगा, आ, कुछ application है, लेकिन अगर आपको रिस्टार्ट नहीं करना है तो कैसे सर्विस को दोबारा रिस्टार्ट करना है। मतलब कोई भी application आपको रन करने के बाद एक सर्विस स्टार्ट हो जाता, अगर वो सर्विस ठीक से नहीं चल रहा है तो आपको वो application नहीं खुलेगा। तो मैंने देखिए, मैंने एक application को ओपन किया, लेकिन वो देखिए मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ, रिफ्रेश हो रहा है, लेकिन वो application ओपन नहीं है, ब्लैक हो गया और लोडिंग का ऑप्शन आ रहा है। तो इसमें क्या है, क्या करना है आपको ये application दोबारा ओपन करने के लिए, तो आप ऐसा ही बैठे रहो तो घंटा पे घंटा चला जाएगा, लेकिन application ओपन नहीं होगा। तो application ओपन करने के लिए क्या प्रोसेस है, आपको राइट क्लिक करना है टास्क बार में, उसके बाद स्टार्ट टास्क मैनेजर। ठीक है, इसमें देखिए वो जो application आपको देखा ही देखा, application में आइए, देखिए इधर जो application मैंने स्टार्ट किया ये वाला है। ठीक है, ये नॉट रिस्पॉन्डिंग हो गया। तो नॉट रिस्पॉन्डिंग मतलब ये अभी काम नहीं कर रहे, जो सर्विस है वो हैंग हो गया। इसमें क्या करना है, आप सिंपली राइट क्लिक कीजिए, उसके बाद गो टू प्रोसेस। ठीक है, तो गो टू प्रोसेस में आने के बाद देखिए ये उसका सर्विसेस है जो अभी काम नहीं कर रहा है। ठीक है, ये सर्विस को क्या करना है, सिंपली एंड प्रोसेस, वो सर्विस को किल कर देगा। देखिए एंड प्रोसेस कर दिया तो अभी चला गया। मैं दोबारा वो application को ओपन कर लेता हूँ इधर टास्क मेनू में, देखिए अभी ओपन हो रहा है वही सेम application. इसको क्या किया, जो प्रोसेस चल रहा था उसको किल कर दिया, दोबारा ये प्रोसेस को स्टार्ट कर दिया। इसे क्या होगा, जो उसका सर्विसेस है वो दोबारा कंपोनेंट को कनेक्ट करके ओपन कर देगा। तो देखिए लोडिंग फाइनल व्यू, देखिए application ओपन हो गया। तो ऐसा करके अगर आपको कोई भी application ओपन नहीं हो रहा है तो आपको वो सर्विस को किल करना होगा। किल करने के बाद दोबारा उसको प्रोसेस करने से वो application ओपन हो जाएगा। तो आज हमने देखा अगर कोई भी application हो, वो आपका दो, दूसरा application हो सकता है, वो अगर हैंग हो जाए तो उसको आप टास्क मैनेजर पे जाके उसको एंड करके दोबारा चलाइए तो आपका काम हो जाएगा। अगर आपको ये ट्यूटोरियल अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। Thank you for watching.